बिहार के बाहुबली आनंद सिंह को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में दरअसल एक याचिका लगाई गई है और उसको लेकर के आज एक बड़ी सुनवाई हुई है। ये कहा जा रहा था कि जिस तरह से नीतीश सरकार ने नियमों में फेरबदल करके बाहुबली आनंद सिंह को छोड़ा है, उसको लेकर के कहीं ना कहीं लगातार सवाल खड़ा हो सकता है। और इसी में आज एक याचिका पर एक बड़ी सुनवाई हुई है। हमारे साथ senior advocate doctor AP Singh है। तमाम चीज़ों पर क्या कुछ कहते हैं ये जानने का प्रयास करेंगे। आनंद मोहन सिंह की रिहाई के बाद आज सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका लगाई गई थी उस पर एक बड़ी सुनवाई हुई है सर।
आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की डिवीज़न बेंच ने उस केस की सुनवाई की और इसमें नोटिस किए हैं। बिहार सरकार, केंद्र सरकार और ख़ुद आनंद मोहन सबको नोटिस किए हैं और दो हफ्ते का टाइम दिया है कि वो इस पर जवाब दें। बिहार सरकार जवाब देगी कि उसमें क्या हुआ, क्या ठीक हुआ, क्या नहीं हुआ और उस पर जवाब देगी बिहार सरकार।
आखिर आनंद मोहन सिंह के साथ और कई लोगों को रिहा किया गया, लेकिन बाकायदा आनंद मोहन सिंह को ही क्यों टारगेट किया जा रहा है?
आनंद मोहन बाहुबली सांसद, राजनेता, पार्टी, राजनीतिक चीज़ें हैं और आनंद मोहन को उसमें फंसाया भी गया था, इसीलिए वो केस भी यही था कि आनंद मोहन के खिलाफ कोई ऐसी एविडेंस नहीं थी जिसमें आनंद मोहन ने उस समय के तत्कालीन आईएएस अधिकारी की हत्या की। वो भीड़ थी, मॉब थी, पब्लिक प्लेस था वहाँ पर, लेकिन हत्या का आरोप लगाया गया उन पर। वो भीड़ थी, भीड़ में कुछ भी ऐसा प्रूव नहीं हुआ, केस में भी ऐसा प्रूव नहीं हुआ कि आनंद मोहन ने ही हत्या की है। उतनी भीड़ थी, उसमें से क्या किया, किसने किया, कैसे आप प्रूव कर पाएंगे? नहीं प्रूव हुआ था। लेकिन हाँ, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने इस याचिका पर जो कि आईएएस अधिकारी जी कृष्णैया की धर्मपत्नी ने लगाई थी, उस पर नोटिस किए हैं बिहार सरकार को।
क्या लग रहा है सर, इससे अब आनंद मोहन सिंह की मुश्किलें बढ़ जाएगी?
नहीं, मुश्किल क्या, जवाब दिया जाएगा, बिहार सरकार जवाब देगी, आनंद मोहन जवाब देंगे और उसमें प्रोसीड होगा।
पर्सनली आनंद मोहन को भी नोटिस किया गया।
हाँ, नोटिस किया गया, उनको नोटिस किया गया, वो जवाब देंगे, अपीयर होंगे, उनकी तरफ से प्रोसीड रखी जाएगी, ये सारी बातें रखी जाएंगी कि उनका रोल नहीं था, उसमें भी झूठा फंसाया। और जो परिवर्तन हुआ है, एक्ट में परिवर्तन, वो आनंद मोहन के लिए नहीं हुआ है, और भी छब्बीस लोग छूटे हैं। उस छब्बीस में सभी जाति, क्षेत्र, भाषा, संप्रदाय के लोग छूटे हैं, बिहार के लोग छूटे हैं, उसमें रिहाई हुई और लोगों की भी हुई है, लेकिन केवल बात आनंद मोहन की की जा रही है उसमें।
आखिर क्या वजह लगता है सिर्फ आनंद मोहन?
राजनीतिक राजनीतिक कारण होता है, राजनीतिक कारण है, उनकी लोकप्रियता है, उन्हें चाहने वाले बहुत हैं, बिहार में, पूरे देश में उन्हें चाहने वाले लोग हैं, इसलिए ऐसा हो रहा है।
क्या लगता है आपको कि आनंद मोहन सिंह जो छवि रखते हैं वह छवि आगे भी बरकरार रख पाएंगे जिस तरह से आज सुनवाई हुई है?
नहीं, ये केस एक्ट की बात है, लीगल है, लीगल बात बिहार सरकार भी कहेगी, उनकी तरफ से भी बात रखी जाएगी।
या फिर
आनंद मोहन की जो छवि जेल में रह लिया इतने दिन तो भी छवि बरकरार रही, आरोप लग लिया तब भी छवि बरकरार रही, उसके बाद उनकी पत्नी सांसद रही, आज वर्तमान में बेटा उनका सांसद है, तो आनंद मोहन तो साफ सुथरी छवि है तो है, लेकिन हाँ राजनीति है, राजनीति का ताज पहनने के लिए कांटों का ताज होता है, उससे उन्हें भी रूबरू होना पड़ेगा, उन्हें भी झेलना पड़ेगा, उनके सामना करना पड़ेगा, वो भी बच थोड़ी पाएंगे। जब राजनीति होती है तो उसे बच थोड़ी पाएंगे।
मतलब मुश्किल में नहीं जाएंगे।
हाँ, मुश्किल तो नहीं होनी चाहिए, मैं समझता हूँ मुश्किल की बात नहीं, मुश्किल नहीं होनी चाहिए। वो उस केस में भी ऐसे नहीं।
आगे आगे क्या होगा?
आगे अब दो हफ्ते का टाइम दिया, दो हफ्ते के बाद वो रिप्लाई देंगे।